नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवान श्रीराम के शुरबाश्य आप सभी बहुत अच्छे होंगी जिया दोसों दोसों हम आप शुबी के लिए एक बहुत अच्छी खबर लिख राए हैं जिया दोसों आप शुबी को बता दे कि अब आपकी रक्षा कर रहा है मर्यादा पुर्शुतम भगवान शिरीराम जिया दोसों और रावन जिसे लोग अब इनसे हो जाएं शावधान क्योंगि दोसों आप शुबी को बता दे कि अने वाली दोसे चार दिनों के अंदर आप शुबी की जुनकाल में बहुत ये बड़ी गटनाई होने वाली है जिया दोसों जिने गर आप शुनेंगे तो दोसों आपके भी खोथ उर साएंगे आप शिबी को बता दे कै दोसों याश्र में आने वाले दो से चार दिनों के इंदर आप शिबी की जुनकाल में जो भी आपके दुश्मन हैं जो भी आपको पिछलिश में बहुत यहदा परिशान किये हैं जिन्होंनी दोस्वों आपको जिन्य की मुहलत तक नहीं दी जिनसे आप अपने जीवन की वह द्विख ठर्ब नहीं दोस्तों आप आप ने बहुत पर Coffee या जिंद के लिए आपने जिन के लिए अपने जुन्न काल में आपने जिन पर सबसे ज्जिणाता विश्वास किया है दोस्तों उन लोगों ने आप आपको रहें बोखत ज़यों दोक्त Все और ये घटनाएं अब नहीं होंगी कि जो लोग आपको करते आ रहे ते जो लोग आपको परिशान करते आ रहे थे जो लोग आपके आपको खुश नहीं देखना चाहते थे दोस्तों अलोगों को श्जा मिलने वाले जिया दूस threat the firstly भागवान श्बाम वन अभी लोगध को देने वाले हैं और पaldoंके सबसे बड़ी सजा होगी कि आपकी तरक्य आपकी काम्यावी और आपको मिनने वाले हं यह दोसों जब भगवान शीराम आपको आने वाले tusi चार दिनों के इंदर बड़ी घुशकुपरियां देंगे बड़ी बड़ी शुपलताई देंगे स्विंहें और बड़ी सभी के जिवनकाल पर चलने वाले हैं बहुत शारी कुशकब्रिया मिलेंगी बहुत शारी बड़े बतलाव होंगे और दोस्तों यह में आपको बहुत यह दा शत्तर को शावधान भी रहना होगा को दोस्तों दुश्मन है तो वह कोई ना कोई शड़ेंतर जरू करेंगे वह आपकी कम्याबी देख नहीं शकते यह में दोस्तों दोस्ते चार दियों के अंदर आपको कौनशी विशेश सावधनिया रखनी होंगी कौन-कौनशी बड़े खुशकबरी मिलने वाली है आपके घर के महौल में पारिजोन में आपके पड़तेक चितर में कौन-कौनशी ब बहुत यह दंशी परशन होंगे तो दोस्तों आप इन उपाय को जरूर किजेगा जिवन के सबसे बड़ी मुलमंत्र हैं आप इन्हें ध्यान सुने का जह दोस्तों और शभी बातें इस वीडियो में गहरी तरीकेश गरहों की गोशर प्रदारी थे इन्हें अंतर तक देख किये गाउशेव पहले दोस्तों जो भी बगवान प्रभू श्रीराम के सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और कमेंट बक्षमीं सच्ची मन्स से जई शुरी राम जई श्रीराम जई श्री राम यह नाम कोई म ऐसे से जो सड़्य की आशा करना बिश्वास करना भरोशा करना बाप है केवल एक भगवाण ही यहीं है जो किशी वेक्टी का पिछला इतिद्यास नहीं देखते उसके वर्तमान आच्यन नहीं देखते वह देखते हैं केवल उसके विश्वास को और इस विश्वास को देखकर ही वे उस व्यक्ति के अथवा उसकी अभाव की अनुभुती का अभाव कर देते हैं मन उसको दुख होता है अभाव की अनुभुती शे अभाव की अनुभुती मिठ जाने पर उसका ज़रू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष मिख दें जय श्री किष्णा राधी राधी तो आई दोस्तों भी श्री के शाद बात करते हैं कि आने वाले दो से चार दिनों के अंतर बगवान श्री राम आप श्रुबी की जुनकाल में आपको कौन-कौन श्री बड़ी बगवान श्री राम परशन हो जाए और दोश्मनों श्री भी आपको मुक्ति मिले तो दोस्तों श्री में आपको कौनशी उपाई को करना चाहिए इनके बारें बात करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से दोस्तों यसमे अधिकता श्रुमिर्ग श्र्माजी गतितियों में वहितित होगा आपकी करश्मता और अधिक शस्री तो होगी दोस्तों श्रंतान के केरिये श्रुमंदी स्मश्राओं को डुपोर्व्यक्ति की यसमीर्ग ह adaptive ही मिलने वाली है वह दोस्तों विस्तार अगर प्यात्रिक शमंदी कोई बाद विवाद चल रहा हो तो दोस्तों यश्में उसके बढ़ने का भी अशंकाल लग रहा है तो दोस्तों यश्में इस सावधान है और अपने शुभाव में धहरी वह फिर नर्मी मना कर रखें गुश्य के गुश्य से बाद जो है बिगड़ सकती है किसी भी परकार की यातरा नुक्षान दे शमें आपके लिए होने वाली है तो दोस्तों इन सब चीजों से आपको यश्में सावधान रहने की भी आवश्यता होंगी और इसको प्राद दोस्तों यश्में आपको बता दें कि दोस्तों बड़े लक्षयों को छोटे- बताएगा शमें आपके लिए अनद दायक रहेगा इनसे आपको आनद की प्राप्ति होगी और दोस्तों इसको प्राद यश्में आपके लिए समय होगी आपको बता दें कि आपको शकारतमल दिश्टी कौन घर तदावाय शाइद दोनों जगों पर उचित समाजश्च बन आपको रखेगा अगर प्रॉप्टे के लेंदर समधी कोई योजना बन रही है तो दोस्तों उसे तुरंत कारी रूप दें घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्त करवाने की योजना भी बन सकती है और दोस्तों इसको प्रांद यश्में जल्दी उपलगदी आशिल करने क चकर में गैर कानुनी कारी में हाथ ना डाले बैतर होगा कि श्मे के अनुश्वार अपने कारियों को अंजाम देते रहें यह आपके लिए अत्युक्तम होंगी दोस्तों आपको बता दें कि दूसरों के मामले में हस्पेक्ष करना आपके मानानी करवाश रखता है और दोस दोस्तों आपको बता दें कि आपके अंदर बढ़ते गुश्य की कारण आप अपने करीबी व्यक्ति को दिल दुखा शकते हैं खुद के प्रति और गलत भीमिया भी आप बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों होश्वार के इन सभी से सावधान है यह आपके लिए यह में बहतर हो आतारण भी अनुश्वासित और सकात्मग यह में बना रहेगा किसी समय को नश्ट ना करें यह में फिजुल खर्ची पर भी आपको नेंतर रखने की आवश्यक्ता होगी दोस्तों घर के किसी वरिष्ट व्यक्ति की सलाह की आव भेलना करना यह में आपके लिए नुक्षा जहना चाहिए और दोस्तों प्रहांत याश्यक्ति आपके लिए दिंहों का रूंग आता दें कि दोस्तों आपको बनायुए युजना को पूरा होते देख आपको जोने न को अधिक प्राप्त होने वाले और दोसनों यह में अगर खिकर द्यारी करने की आपकर आपको बता दें कि परिशानी का हल भी मिलेगा अपनी जो है शमताओं पर आपको विश्वास रखना चाहिए परिवार के शाथ घर की जरत समंदी वस्तुओं की खरिदारी में भी शमय वहतित होगा और दोस्तों किसी नहीं अधिकी रिष्टिदार के शाथ सल रहे बाद गवाद के सुल्जनेंव से शमंदों में दोबारा मधूरता प्याश्मय आने वाली है और दोस्तों इसको प्रांद याश्मय अगर आपकी केरेट कर बात करें तो दोस्तों याश्मय आपके वहिशाय के लिए जो समय होंगे दिनस्त करमचारी के मांश्मान में आपको ध्यान देना चाहिए यह आपके भाईश के लिए बैतर होंगे कि दोस्तों याश्मय वाईपार में विस्तार शमद्य उजनाओं पर घमिरता से विचार करें दोस्तों आपके व्यक्तित या फिर आपके कहें तो मधुरु भाषा स्वभाव से जो है वाईपारी समंद और अधिक मजूद होते हैं तो दोस्तों इन पर जोड़ दें ध्यान दें और अपने वाणी को जो है इसी तरह बरकरार रखें आप भाईश के लिए आपके बैतर होंगे और दोस्तों इसको प्रांद याश्मय आपके लग लाईप के बनने वाले हैं और दोस्तों इसको प्रांद याश्मय आपके श्वास के लिए जो समय होंगे आपके हैल्थ के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि श्वास में वर्तमान मोश्म के वज़शे हलके फुल के उतार चड़ाव की इस्तिती भी रहेगी अपने खान पर और पिर दवाइयों का विशेष ध्यान रखें यापके श्वास के लिए याश्मय बहतर होंगे दोस्तों हलकी फुल की मौश्म परिया जिसे कहां से जो काम गला खराब आदी परिशान करेंगे जिसलिए लप्रवाई ना परते ही तो आपके लिए बहतर होंगे तो ऐस दोस्त जिनसे भगवान प्रशन हो जाए उपाई बहुत यदा शरल होते हैं जिन दोसों आप देखे होंगे कि बहुत शारी लोग भगवान को बहुत बड़ी-बड़ी रकम में वस्तुएं चढ़ाते हैं तो दोसों इसे में 2-4 दिनों के अंदर आप शुवी को अपने जुनकाल मे कोई भी गाय हो जो खड़ी हो जो बैटी हो दोसों उसे रोज आप खिलाएं लेकिन दोसों इन्हें आपको भगवान श्रीराम शमच कर रोटी खिलाना है इतनी प्रशनता से कि समझो भगवान श्रीराम आपके पास खड़े हैं और जब भी गाय को रोटी खिलाएं बगव वहार शुर्राम आप शीप परशन होंगे जीव उनकाल के आपके कश्ट हर लेंगे और दोस्तों आपके उनकाल में खूशियां मिलेंगी पेशा प्यार शब कुछ शे घर भर जाएगा तो दोस्तों उमीद करतें कि आज कई है वीडियो आप शबी को परशन आया है परशन आ हुआई कर दोस्तों कई तो में खुर्यां पर जलेिएव बदीप